Welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे question number seven. The radii of two cylinders are in the ratio two is to three and their heights are in the ratio five is to three. Calculate the ratio of their curved surface areas. तो क्या बोला है कि दो cylinders का, इन दो cylinders का Radius का, दोनों के radii का ratio दे दिया है two is to three and their heights, और इन दोनों के height का भी ratio दे दिया है फाइव इज टू थ्री। अब कह रहा है कि अब ratio फाइंड करिए, ratio फाइंड करिए किसका, curved surface area of these two cylinders. तो पहले पहले ध्यान रखिएगा, जब ratio निकालते हैं तो what is the concept of ratio, थोड़ा सा समझ लेते हैं। देखिए, आपको यहाँ पर पहले वाले सिलेंडर का मान लीजिए कि R one, R one radius दिया हुआ है और दूसरे वाले सिलेंडर का are to दिया हुआ है। तो जब आर वन को हम are to से डिवाइड करते हैं तो जो आता है, मतलब सिंपलेस्ट फॉर्म में इसको कन्वर्ट करने के बाद वही आता है ratio. और वो जो ratio होता है वही सिंपलेस्ट फॉर्म में, मान लीजिए कि ये कट गया तो मिल गया, अब, अब मिल गया आर वन डैश, ये ratio निकाल लेते हैं हम are to dash, मतलब कुछ कॉमन फैक्टर कटने के बाद आता है। जैसे मान लीजिए कि आर वन आपको मान लीजिए कि दिया हुआ है फोर सेंटीमीटर, ठीक है, और उसमें डिवाइड कर दिया आपने are to, मतलब दूसरे वाले का Radius दिया है मान लीजिए सिक्स सेंटीमीटर, तो दोनों को जब डिवाइड करेंगे तो यूनिट तो कैंसिल आउट हो ही जाएगा और यहाँ से कुछ कॉमन फैक्टर भी कैंसिल हो जाएगा, इसमें टू टू कैंसिल हो जाएगा, टू टू जा फोर एंड टू थ्री जा सिक्स, तो इसमें दोनों में से क्या कैंसिल हुआ, दो कैंसिल हुआ, तो दो कैंसिल हुआ तो अब क्या बन गया, ये टू अपान थ्री बन गया। अब ये सिंपलेस्ट फॉर्म में हो चुका है क्योंकि इन दोनों के जो कॉमन फैक्टर है वो वन है, और अब इसको लिख सकते हैं टू इज टू थ्री. तो जब ऐसा दे तो इसका मतलब समझ जाइए कि इन दोनों में से कोई एक कॉमन फैक्टर कैंसिल आउट हो चुका है और वो कॉमन फैक्टर क्या है वो हमें नहीं पता होता, लेकिन हम चाहें तो आर वन की वैल्यू और are to की वैल्यू फाइंड कर सकते हैं उस कॉमन फैक्टर से मल्टीप्लाई करके। किस में, इस टू में यदि हम टू से मल्टीप्लाई कर दें, मतलब उस कॉमन फैक्टर से जो यहाँ पे कटा हुआ है, तो टू टू जब फोर हो जाएगा, ये आ गया है कि नहीं, ये क्या आ गया है, ओरिजिनल Radius आ गया। फिर थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे, थ्री में टू से मल्टीप्लाई कर देंगे उसी कॉमन फैक्टर से, तो मिल जाएगा आपको थ्री टू जा सिक्स, ये मिल जाएगा। तो कहने का मतलब है कि हमें ये पता नहीं है ना, हमें पता नहीं है यहाँ पर जब ratio दिया है टू इज टू थ्री, तो यहाँ पता नहीं है कि कॉमन फैक्टर क्या है, टू है या थ्री है या फोर है, सिक्स है, नाइन है, एट है, वन पॉइंट टू है या वन पॉइंट थ्री है या क्या है। तो हम यहाँ पर एक वेरिएबल एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। यदि हम टू में एक वेरिएबल एक्स से मल्टीप्लाई कर दें तो हमें एग्जैक्ट वैल्यू मिल जाएगी आर वन की, आर वन ये Radius जो है फाइंड कर लेंगे। और यदि हम उसी वेरिएबल एक्स से मल्टीप्लाई कर दें थ्री में तो मिल जाएगा हमें are to, दूसरे वाले सिलेंडर का Radius मिल जाएगा, ठीक है। और सिमिलरली हमें एक दूसरे फैक्टर से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा फाइव में भी, थ्री में भी, और फाइंड करना पड़ेगा एच वन और एच टू। तो ये एच वन है आपका height ऑफ फर्स्ट सिलेंडर और ये एच टू है height ऑफ सेकेंड सिलेंडर, ठीक है। तो यहाँ पर हम पहले निकाल लेंगे इन दोनों में अलग अलग वेरिएबल्स से मल्टीप्लाई करके exact value R one R two और एच वन एच टू का। तो पहले हम लिख लेते हैं Let let the radii of let the radii of two cylinders are, पहली बार हम मानते हैं आर वन, आर वन क्या है, आप ये एज्यूम कर लीजिए आर वन क्या है, Radius ऑफ फर्स्ट सिलेंडर, तो आर वन इक्वल टू हो जाएगा टू एक्स, इस टू में मल्टीप्लाई कर देंगे एक्स से तो मिल जाएगा टू एक्स। क्या हम मानते हैं इसको सेंटीमीटर में, सबको जो है एक ही यूनिट में मान लीजिए, या फिर आप लिख सकते हैं टू एक्स यूनिट्स, ठीक है, यूनिट्स का यूज कर सकते हैं आप। तो मैं यूनिट्स का यूज नहीं कर रहा हूँ, यहाँ पर टू एक्स सेंटीमीटर यूज कर रहा हूँ, ओके। और are to की वैल्यू कैसे निकालेंगे, are to की वैल्यू एग्जैक्ट निकल जाएगी आपको थ्री इंटू एक्स करके, तो ये हो जाएगा थ्री एक्स सेंटीमीटर। हमने माना है, ये लेट किया है ना, इसीलिए हमने सेंटीमीटर एक यूनिट मान लिया और एक्स वेरिएबल से मल्टीप्लाई करके exact value R one R two की निकाल लिया। यहाँ पर कैसे, यहाँ पर जब मान लिया हूँ तो ये सच माना हूँ या या फिर करेक्ट माना हूँ या रॉन्ग माना हूँ, ये पता करने के लिए आप यहाँ पर जब रेशियो निकालेंगे आर वन आर टू का तो आपको टू इज टू थ्री ही आएगा, क्योंकि जब आप डिवाइड करेंगे, यहाँ पर ध्यान दीजिए टू एक्स में जब डिवाइड करेंगे थ्री एक्स से, रेशियो जब निकालेंगे मतलब आर वन और are to का, तो देखिए एक्स एक्स कैंसिल आउट हो जाएगा और यहाँ पर टू इज टू थ्री फिर से मिल जाएगा, है कि नहीं। तो यही बात है, मतलब यहाँ पर करेक्ट है ये। अब फिर से आप मान लेंगे एंड, और यहाँ पे फिर से मानेंगे यहाँ पे the heights and the heights of two cylinders are, तो पहला है एच वन, एच वन जो height है वो निकल जाएगा यहाँ पर देखिए फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे, फाइव मल्टीप्लाई करेंगे एक दूसरे वेरिएबल से, एक्स से मत करिएगा, जो पहले वाले किए हैं उससे एक्स मत करिएगा बल्कि दूसरे वेरिएबल से करिएगा, क्योंकि यहाँ पर जो रेशियो निकाला गया होगा इसमें कोई और फैक्टर कटा होगा, है कि नहीं। तो फाइव इंटू वाई कर दीजिए यहाँ पर, इतना सेंटीमीटर मान लेते हैं, और एस टू निकल जाएगा कितना, थ्री इंटू वाई सेंटीमीटर, ठीक है। तो जब ये फाइंड कर लिए साफा ये दोनों का आर वन आर टू और एच वन एस टू, तो अब आप निकाल सकते हैं दोनों का अलग अलग curved surface area, है कि नहीं। तो आप यहाँ निकाल लेंगे अब, so sorry so curved surface area of curved surface area of first cylinder, ठीक है, क्या फॉर्मूला होता है, two pi R one H one, ये आपका है फर्स्ट सिलेंडर, और ये आपका है सेकेंड सिलेंडर, ठीक है। ये हमने मान लिया। यहाँ पर क्वेश्चन में आप कुछ भी मान सकते हैं, आप मानकर सॉल्व कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए two pi R one H one, तो टू पाई को अब यहाँ सॉल्व मत करिएगा क्योंकि यहाँ पर आपको रेशियो निकालना है फाइनली, तो टू पाई की वैल्यू रखने की जरूरत नहीं है, आर वन की वैल्यू बस रख दीजिए। आर वन क्या है, टू एक्स, यहाँ पर लिख देंगे into two x into H one की वैल्यू क्या है, यहाँ पर देखिए फाइव वाई है, तो यहाँ रख दीजिए फाइव इंटू वाई। सॉल्व कर लीजिए थोड़ा सा, तो जो नंबर्स हैं उनको मल्टीप्लाई कर लीजिए केवल। तो ये देखिए टू से टू में मल्टीप्लाई होगा तो फोर हो जाएगा, फोर फाइव जा ट्वेंटी हो जाएगा, तो ट्वेंटी और पाई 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 तो एक ही है मतलब, तो पाई को एक बार रखिए और एक्स वाई को रख दीजिए साथ में, एक्स इंटू वाई, इतना हो गया क्या, सेंटीमीटर स्क्वायर। तो ये हो गया curved surface area of first cylinder. वैसे निकालेंगे सेकंड सिलेंडर का, अब निकाल लेते हैं curved surface area of second cylinder. Okay, तो यहाँ पर आएगा आपका two pi R two H two, correct. तो अब यहाँ पे टू पाई की वैल्यू नहीं रखना है, इंटू are to की वैल्यू कितनी होगी यहाँ पर थ्री एक्स, तो रख देंगे यहाँ पर three x into H two, H two की वैल्यू क्या होगी थ्री वाई, यहाँ रख देंगे थ्री वाई। ओके, अब यहाँ पर जितने भी कांस्टेंट्स हैं मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो two into three and three two जा थ्री थ्री जा सॉरी सिक्स हो जाएगा, सिक्स थ्री जा नाइन, सॉरी सिक्स थ्री जा एटीन, एटीन पाई और ये एक्स इंटू वाई, ठीक है, ये आपका है पाई। तो अब ये आ गया इतना सेंटीमीटर स्क्वायर। अब क्या करना है कि इनका रेशियो निकालना है, तो finally ratio, ratio of, ratio of their curved surface area, curved surface area equal to क्या हो जाएगा, पहली बार यहाँ पर होगा फर्स्ट वाले का, तो ये हो जाएगा twenty pi X Y, X Y centimetre square whole upon ये हो जाएगा eighteen pi X Y centimetre square. ठीक है, सेंटीमीटर स्क्वायर सेंटीमीटर स्क्वायर तो फाइनली कट ही जाएगा, और एक्स वाई एक्स वाई भी कट जाएगा, पाई पाई भी कट जाएगा, सब कुछ कट गया। बस ये ट्वेंटी और एटीन है, इसमें से भी कैंसिल आउट करिए तो टू नाइन जा एटीन हो जाएगा, टू वन जा टेन। अब ये टेन और नाइन में कुछ नहीं कट पाएगा, तो ये टेन इज टू नाइन यही आपका रेशियो हो जाएगा। मतलब टेन अपन जो नाइन आया इसी को आप लिख सकते हो इस तरीके से ten is to nine. This is your final answer.
ओके, तो यही कॉन्सेप्ट है और यही तरीका है सॉल्व करने का। ओके, लेकिन एक बात ग्रामेटिकल मिस्टेक्स ज़रूर हो जाती है तो सॉल्व करने में हो जाता है। देखिए जब फर्स्ट यूज़ करते हैं आप लोग, फर्स्ट और सेकंड, तो हमेशा द लगाते हैं आप लोग, है कि नहीं? द मतलब curved surface area of the second, the second cylinder, the first cylinder. तो फर्स्ट, सेकंड या थर्ड या फोर्थ या फिफ्थ, ये जो वर्ड होते हैं इनके पहले द लगता है, राइट। खैर हमारा फोकस वहां नहीं था, हमारा फोकस है सॉल्व करने का। तो मेन चीज़ यहाँ पर टेन इज टू नाइन, ये करेक्ट आंसर है आपका। और ऐसे ही आप रेशियो दिया रहेगा तो ऐसे ही करते हैं हम, हम किसी वेरिएबल एक्स से मल्टीप्लाई करके एग्जैक्ट वैल्यू फाइंड कर लेते हैं। तो उसी तरह से हमने Radius निकाला इन दो सिलेंडर्स का, आर वन आर टू, फिर एच वन एच टू निकाला अलग वेरिएबल वाई से मल्टीप्लाई करके, उसके बाद से हमने ये सॉल्व करके इतना कर लिया। Thank you so much for watching. Like कर दीजिए दोस्तों, शेयर कर दीजिए, और कोई भी डाउट होता है तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। यदि डाउट नहीं भी है तब भी कमेंट बॉक्स में लिखिए। Thank you so much, bye.